फ्रेंड्स, आपके घर में भी इस तरह की कई सारी प्लास्टिक की पॉलीथीनें इकट्ठा हो जाती होंगी। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप इन प्लास्टिक की पॉलीथीनों का किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। हो सकता है इनमें से कुछ यूज़ आपको पता हो और कुछ यूज़ आपके लिए नए हो, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, शुरू से लेकर के एंड तक का बिल्कुल भी आप स्किप मत कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आइए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह की आप कोई भी प्लास्टिक की पॉलीथीन ले लीजिए। इसके बाद आपको कुछ इस तरह से इसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद वाला पोर्शन है, इसे आपको कट कर लेना है। इसके बाद जो यहाँ से ऊपर वाला जो पोर्शन है, मैं इसे भी कट कर लूँगी। इसे आपको काट के हटा लेना है। इसके बाद हम यहाँ पर इस तरह से एक फोल्ड और लगाएंगे।
इसके बाद यहाँ पे आपको एक ढक्कन की हेल्प से सर्कल ड्रॉ कर लेना है। सर्कल ड्रॉ करने के बाद मैं यहाँ पे स्टेपलर कर रही हूँ बीचों बीच में और एक्स्ट्रा प्लास्टिक को एक सिजर की हेल्प से इसे कट कर ले रही हूँ। इसके बाद यहाँ पे हमें हाफ कट लगाने हैं। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि सर्कल जो आपका बीच में आपने स्टेपलर कर रखा है वो ना कटे। इस तरह से चारों ओर से आपको हाफ हाफ कट लगा देना है और कुछ इसके बाद आपको हाथों की मदद से कुछ इस तरह से इसे कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सुंदर सा फ्लावर बनके रेडी।
आप चाहें तो इस तरह की कोई स्टिक लेकर के यहाँ पे आप सेलो टेप की हेल्प से इसकी जो पंखुड़ियाँ हैं फ्लावर की, इसे स्टिक में चिपका करके आप यहाँ पे एक फ्लावर भी बना सकते हैं। इसे आप अपने घर पे सजाने के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं।
इस तरह से आप कई सारे सुंदर सुंदर फ्लावर बना के अपने घर को सजाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे सुई धागे की हेल्प से एक सुंदर सी माला बना के भी तैयार कर सकते हैं, जिस तरह की दिवाली में यूज़ होती है। अगर ये ट्रिक आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। जो नेक्स्ट ट्रिक है उसके लिए मैं यहाँ पर अपने हाथ को एक पॉलीथीन के ऊपर रख रही हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर अपने हाथ का निशान बना रही हूँ। अपने हाथ का जब मैं यहाँ पर निशान बना रही हूँ तो मैं अपने फिंगर्स का एग्जैक्ट साइज़ नहीं ले रही हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे गैप छोड़ करके मैं इसका निशान बना रही हूँ। इस तरह से ही आपको अपने हैंड को यहाँ पे मार्क कर लेना है। के बाद आपको चाकू को गरम करके जो आपने निशान बनाया था हाथ का, उसके ऊपर से उसी मार्क के ऊपर से आपको चाकू को इस तरह से चलाना है। इसके बाद हाथों की मदद से कुछ इस तरह से जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक है आपको उसे निकाल लेना है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके हाथ के शेप का एक प्लास्टिक का ग्लव्स बन के तैयार है, जिसे आप किसी भी काम के लिए यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। कई बार हमें अचानक से पार्टी में जाना होता है तो हमारे पास जो घर पे कुछ गिफ्ट पड़े होते हैं, हम सोचते हैं उन्हीं को हम गिफ्ट कर दें। तो उसके लिए कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास रैपिंग शीट नहीं होती है, गिफ्ट रैपिंग शीट। तो ऐसे में अगर हमारे पास प्लास्टिक की पॉली है तो उसके अंदर आप कुछ इस तरह से गिफ्ट को डाल करके अच्छे से पैक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, जब आप इस तरह से गिफ्ट को पैक कर लेते हैं तो ये बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि यहाँ पे आपने रैपिंग शीट की जगह प्लास्टिक की पॉली का यूज़ करा है। अब मुझे कहीं पार्टी में जाना होता है और मेरे पास गिफ्ट रैपिंग शीट नहीं होती है तो मैं कुछ इसी तरह से गिफ्ट को पैक करती हूँ। अगर आपके पास प्रिंटेड पॉली है तो ये बिल्कुल भी अंदाज नहीं आएगा कि यहाँ पे आपने प्लास्टिक की पॉलीथीन यूज़ की है और ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है। गिफ्ट पैक करने के बाद आप यहाँ पे स्टिकर लगा करके इसे दे सकते हैं। अगर आपके पास स्टिकर नहीं है तो आपके घर में कोई लिफाफे होंगे जिसमें हम पैसे रख करके लोगों को गिफ्ट करते हैं, तो वो लिफाफे को भी आप कट करके यहाँ पे चिपका सकते हैं। और आप देख सकते हैं हमारा गिफ्ट बिल्कुल रेडी है और इसे देख करके बिल्कुल भी अंदाज नहीं आ रहा है कि यहाँ पे हमने प्लास्टिक की पॉली का यूज़ किया है इसे पैक करने के लिए। फ्रेंड्स, नेक्स्ट ट्रिक के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ एक कार्टन का। अब यहाँ पे प्लास्टिक की पॉली लेनी है इसके नाप की। इसके बाद इसके ऊपर आपको कार्टन रख लेना है और चारों साइड से इसे फोल्ड कर लेना है। कुछ इस तरह से आपको पॉली को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। अब स्टेपलर की मदद से इसे सिक्योर करने के लिए मैं इसे पिन अप कर लूँगी। चारों साइड से मैं इसे स्टेपलर की पिन से सिक्योर कर लेती हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सुंदर सा ऑर्गेनाइजर बन के तैयार है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे जल्दी से लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अक्सर हमारे घर में इस तरह की बड़ी-बड़ी वाली पॉलीथीनें आ जाती हैं। आप उनका किस तरह से यूज़ करते हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं बताती हूँ आपको मैं किस तरह से इसका यूज़ करती हूँ। फ्रेंड्स, हमारे इस तरह के ट्रैवल बैग्स होते हैं जिनका हम कभी-कभी ही यूज़ करते हैं और ये धूल लग करके ख़राब हो जाते हैं और हमें कहीं जाना होता है तो हमारे ट्रैवल बैग गंदे हुए रहते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे ट्रैवल बैग को रखने के लिए इस बड़ी वाली प्लास्टिक की पॉली का यूज़ करती हूँ। इसे मैं ट्रैवल ट्रैवल बैग को इसके अंदर रख करके मैं इसे घर पे एक कोने पर रख देती हूँ। इससे मेरे ट्रैवल बैग धूल लगने से बच जाते हैं और जब मुझे इसकी ज़रूरत होती है तो साफ़ सुथरे मिलते हैं। फ्रेंड्स, जो ये वाला हैक है ये तो आप में से बहुत लोग जानते होंगे। यहाँ पे मैं प्लास्टिक की पॉली का यूज़ कर रही हूँ एज ए डस्टबिन बैग। यहाँ पे इसे मैं डस्टबिन के ऊपर लगा देती हूँ। इससे हमारा डस्टबिन गंदा होने से बच जाता है।
और जो प्लास्टिक की पॉलीथिन हम ऐसे ही फेंक देते हैं, उन्हें डस्टबिन बैग की तरह हम यूज़ कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care. और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you for watching.